हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, 5 सितंबर 2018 की Prelims Updater सीरीज में आपका स्वागत है। यहाँ पे हम इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो डिस्कस करते हैं, तो चलते हैं हमारी डिस्कशन की तरफ। सबसे पहला जो आर्टिकल आया है आज PIB में वो आया है WHO की रीजनल कमेटी मीटिंग हुई थी अभी, उसको लेके है। तो हम थोड़ा इसके बारे में देखते हैं, कंटेक्स्ट को थोड़ा एक बार स्टार्टिंग से देखते हैं। तो कंटेक्स्ट से मैंने आपको बताया कि WHO के भी रीजनल मीटिंग हुई थी साउथ ईस्ट एशिया को लेके, तो वो एक्चुअली हर साल आयोजित है वो की जाती है। इसमें WHO के द्वारा काफ़ी सारे डिसीजंस वगैरह लिए जाते हैं, काफ़ी सारी जो चीज़ें हैं उनका रिव्यू किया जाता है कि लास्ट ईयर कौन कौन सी डिजीज़ हुई है, उनका क्या क्या परफॉर्मेंस वगैरह रही है, क्या क्या उनके लिए एक्शंस वगैरह लिए जा सकते हैं, किस तरीके से एक साथ कम्युनिकेट करते हुए हम आगे जो भी इश्यूज आते हैं उनसे निपट सकते हैं। तो हम पहले ये देखते हैं कि WHO की जो रीजनल कमेटी है वो किस बेसिस पे बनाई गई है। देखो हम बताऊं कि WHO है उसने ऑल ओवर वर्ल्ड को 6 भागों में ज्योग्राफिकल एरिया के अकॉर्डिंग डिवाइड है वो कर रखा है। 6 भाग कौन कौन से हैं? एक तो आता है जिसमें आपका था ईस्टर्न मेडिटेरियन। देखो ये 6 भाग आपको याद रखने की जरूरत वो नहीं है, आपको बस केवल नाम के लिए बता देता हूँ कि एक तो आता है ईस्टर्न मेडिटेरियन, एक आता है वेस्टर्न पैसिफिक, और एक आता है साउथ ईस्ट एशिया, एक आता है यूरोप, और एक आता है अफ्रीका, और एक आता है अमेरिका। तो देखो जो साउथ ईस्ट एशिया वाला जो रीजन है ना, इसके लिए अभी रीजनल कमेटी की मीटिंग है वो आयोजित की गई थी। हर साल देखो बेसिकली मीटिंग है वो आयोजित की जाती है और हर साल सितंबर में ही इसको आयोजित है वो किया जाता है। और अभी 71वां सेशन है वो आयोजित किया गया था। तो अभी इसमें हुआ क्या, इसमें फोकस किया गया कि भाई साउथ ईस्ट एशिया की जो गवर्निंग बॉडी है या साउथ ईस्ट एशिया के अंदर जो गवर्निंग बॉडी के तौर पे काम कर रही है जिसका नाम है WHO regional committee for South East Asia, ये इसके द्वारा रिव्यू किया गया कि भाई जो हेल्थ की कौन कौन सी डिजीज़ हैं उनके कैसी तो प्रोसेस रही है, उनके लिए क्या रिजोल्यूशंस वगैरह हैं, किस तरीके से उनसे निपटना है, कौन कौन से मेजर चैलेंजेस हैं, उनसे क्या क्या स्टेप उठाने हैं, उन सब के बारे में बेसिकली यहाँ पे डिस्कस है वो किया गया था। हम बात करें इसके WHO की जो साउथ ईस्ट एशिया की जो ब्रांच है, बोल सकते हो कि साउथ ईस्ट एशिया का जो रीजन है इसके कौन कौन सी कंट्रीज के मेंबर हैं। साउथ ईस्ट एशिया जो रीजन है इसमें बेसिकली वो बांग्लादेश आता है, भूटान आता है, कोरिया आता है, इंडिया आता है, इसके साथ ही Indonesia, Maldives, Myanmar, Nepal, Sri Lanka, Thailand और तैमूर लेते, ये बेसिकली ये कंट्रीज इसमें शामिल हैं। देखो एक तो यूपीएससी छोटा सा क्वेश्चन, देखो बहुत ही अगर उनको टिपिकल टाइप का क्वेश्चन पूछना हो तो बन सकता है, जैसे पाकिस्तान ऑप्शन दे देगी, चाइना ऑप्शन दे दे, तो हमें पता होना चाहिए कि भाई ये कंट्री इस रीजन में बेसिकली शामिल है, वो यहाँ पे नहीं है। तो ये तो थी जो कंटेक्स्ट था वो देख लिया हमने, इसके साथ बैकग्राउंड को भी हमने यहाँ पे डिस्कस है वो कर लिया। अब चलते हैं हम नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट जो आर्टिकल आया है वह है स्पेन और कैटालोनिया के बारे में। देखो यहाँ से सबसे इंपॉर्टेंट जो फैक्ट बनता है वो बनता है इसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन को लेके। तो पहले हम स्पेन और कैटालोनिया की ज्योग्राफिकल लोकेशन देखते हैं, फिर हम सारा जो कंटेक्स्ट है उसको डिस्कस करेंगे।
ये देखो आप यहाँ पे देख सकते हो ये स्पेन है और स्पेन के अंदर ही एक्चुअली स्पेन का एक प्रांत बोल सकते हो या प्रोविंस बोल सकते हो या एक स्टेट बोल सकते हो जिसका नाम है बेसिकली कैटालोनिया। और ये कैटालोनिया की जो कैपिटल है वो है बार्सिलोना। तो ये चीज़ आपको बेसिकली ध्यान है वो रखनी है। लोकेशन आपको ध्यान रखनी है कि स्पेन की आप देख सकते हो कि कौन से मेडिटेरियन सी वाला जो हिस्सा है यहाँ पे, जिसको आप बोल सकते हो नॉर्थ ईस्ट वाला रीजन है, इसमें बेसिकली कैटालोनिया प्रांत है, लैंडलॉक नहीं है, मेडिटेरियन सी को फेस है वो करता है। इसका बॉर्डर है वो यहाँ पे फ्रांस को टच है वो करता है। चलो आप कमेंट बॉक्स में ये बताना कि फ्रांस और स्पेन के बीच में कौन सा माउंटेन है जो इन दोनों को अलग है वो करता है। इन दोनों के बीच में एक माउंटेन रेंज है, इसका नाम आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और यहाँ पे ही है पोर्तुगाल की लोकेशन। तो यहाँ पे दो तीन चीज़ें हैं देखने के लिए। एक तो है आपको बताऊँ आइबेरियन पेनिनसुला के बारे में। तो आइबेरियन पेनिनसुला कौन कौन सा है वो हम एक बार यहाँ पे देख लेते हैं। आइबेरियन पेनिनसुला वाला हिस्सा ये है, ये जो हिस्सा है ये बेसिकली आता है आइबेरियन पेनिनसुला में। तो इसमें दो कंट्री आती हैं, एक तो आती है स्पेन और एक आती है पुर्तगाल। तो ये चीज़ हमें ध्यान है वो रखनी है, दोनों में हमें कन्फ्यूजन नहीं रखना है। तो आइबेरियन पेनिनसुला हमने देख लिया, इसके एक साइड तो यहाँ पे हो गई अटलांटिक ओशियन और एक साइड हो गया यहाँ पे मेडिटेरियन सी। और यहाँ पे जो जिब्राल्टर है और जिब्राल्टर के फिर नीचे आपको पता है कि अफ्रीका है वो स्टार्ट बेसिकली हो जाता है। तो ये हमने इसकी मोटी मोटी लोकेशन है वो डिस्कस कर ली। अब देखते हैं कंटेक्स्ट की तरफ। देखो कंटेक्स्ट ये आपको पता है कि लास्ट ईयर भी न्यूज़ में था कि जो स्पेन का जो प्रांत है कैटालोनिया, यहाँ पे रेफरेंडम की बात थी। क्यों भाई ऐसा क्या इशू था कि ये रेफरेंडम करवा के अपने आप को एक अलग से कंट्री बनाना चाहते थे। इसके पीछे देखो रीजन ये था कि जो स्पेन का ये जो कैटालोनिया जो ये प्रांत है ना, ये बेसिकली काफ़ी डेवलप प्रांत है, मतलब स्पेन के अंदर बहुत ज़्यादा डेवलप है। इसकी पूरी स्पेन की जो जितनी जीडीपी है उसका 20% जो हिस्सा है वो अकेला कैटालोनिया के द्वारा ही निर्धारित है वो होता है। इसके साथ ही बात करें स्पेन की तो इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें और भी इंक्लूड है वो हो जाती हैं। अब कैटालोनिया के लोगों का देखो बेसिकली ये कहना है कि भाई उनके द्वारा या उनके जो प्रांत के द्वारा जितनी इनकम की जाती है वो उन पे खर्च नहीं की जाती, स्पेन के बाकी जो गरीब हिस्से है, बाकी जो काफ़ी मतलब बैकवर्ड हिस्से हैं उन पे पैसा खर्च किया जा रहा है। मतलब कमाई तो कर रहे हैं वो और पैसा कहीं और खर्च हो रहा है। तो वो कहते हैं कि नहीं भाई देखो हमारा पैसा वो हमारे ऊपर ही खर्च होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि आप हमसे पैसा लो और बाहर की तरफ और जगह खर्चा वो करो। इसके साथ ही उनकी जो काफ़ी लैंग्वेज के आधार पे देखो तो उनकी लैंग्वेज भी काफ़ी अलग है। तो बहुत से ऐसे रीजन्स हैं उनके आधार पे कैटालोनिया का कहना है कि भाई वो अलग रहना चाहते हैं और उसके लिए वो बार बार रेफरेंडम की मांग है वो कर रहे थे। तो अभी कंटेक्स्ट आया कि जो स्पेन के प्रधानमंत्री हैं उन्होंने कहा कि भाई ठीक है, हम कैटालोनिया को ऑटोनॉमी, ध्यान से देख सुनना कि वो कैटालोनिया को ऑटोनॉमी देने के लिए रेफरेंडम की बात है वो कह रहे हैं। उनका कहना है कि भाई कैटालोनिया को ऑटोनॉमी है वो दी जा सके ताकि वो अपने जो भी आइडेंटिटी वगैरह है उसको सहेज कर संभाल के रख सकें। इसके लिए बेसिकली भी न्यूज़ है वो आई थी। तो जो अहम चीज़ थी यहाँ पे वो थी एक तो आइबेरियन पेनिनसुला, वो हमने डिस्कस की, इसके साथ ही कैटालोनिया की लोकेशन हमने डिस्कस की।
तो ये चीज़ बेसिकली होगी। देखो बार्सिलोना, जैसे मैंने आपको बताया कि कैटालोनिया की जो कैपिटल है बार्सिलोना, वो काफ़ी डेवलप है, और इसी के साथ मैड्रिड वहाँ का एक प्रांत और है जिसमें एक्चुअली क्या है कि वहाँ पे काफ़ी डेवलप मतलब डेवलप्ड नहीं है, वो काफ़ी पिछड़ा हुआ है। तो जो बार्सिलोना का पैसा है वो मैड्रिड में खर्चा वो किया जा रहा है। तो यूपीएससी इन दोनों सिटीज़ के बारे में भी पूछ सकती है, may be match the following में कि मैड्रिड बार्सिलोना कहाँ से, तुम्हें पता होना चाहिए कि भाई मैड्रिड और जो बार्सिलोना जो सिटी वगैरह है ये तो बेसिकली स्पेन की है, क्योंकि यूपीएससी ने पहले एक दो बार ऐसे क्वेश्चंस पूछे हैं। तो इन फैक्ट्स की तरफ हमें ध्यान देते हुए आगे चलना है। नेक्स्ट जो आर्टिकल आया है वह है पब्लिक क्रेडिट रजिस्ट्री के बारे में। तो हम देखते हैं कि पब्लिक क्रेडिट रजिस्ट्री क्या होती है पहले, और इसके साथ ही हम देखते हैं कि क्यों भी कंटेक्स्ट है। देखो कंटेक्स्ट तो कुछ ये है कि आरबीआई ने पहले कमेटी भी बनाई थी, जो कमेटी का नाम भी आपको ध्यान रखना है वो है YM Deosthalee committee. ये YM Deosthalee जो कमेटी थी इसको ये कहा गया था कि भाई क्या हमें आप बताइए कि इंडिया में सर्वे वगैरह रिव्यू करके कि हमें पब्लिक क्रेडिट रजिस्ट्री की जरूरत है या नहीं है, हम इसके लिए हमें क्या क्या स्टेप वगैरह उठाने हैं। तो उसी तर्ज पे अभी आरबीआई के द्वारा, आरबीआई के जो डिप्टी गवर्नर हैं उनके द्वारा बेसिकली ये कहना है कि भाई वो पब्लिक क्रेडिट रजिस्ट्री है उसका निर्माण करना चाहिए ताकि जो भी एनपीए वगैरह से इश्यूज हैं उनसे निपटा जा सके। तो हम एक बार ये देखते हैं कि पब्लिक क्रेडिट रजिस्ट्री है क्या। देखो इसे हम एग्जाम्पल से समझते हैं, काफ़ी इजीली होगा और समझने में भी हमें काफ़ी आसान से आ जाएगा। जैसे ये मान लो कि विजय माल्या ने क्या किया था, विजय माल्या ने अपने एक ही डॉक्यूमेंट से काफ़ी सारे बैंकों से लोन लिया था। बहुत सी सिंपल सी लैंग्वेज में आपको मैं बता रहा हूँ। जैसे मान लो कि उनका किंगफिशर का ऑफिस है, ये एक ऑफिस है, इस ऑफिस के उन्होंने डॉक्यूमेंट दिखाए एक बैंक में, ये मान लो HDFC में पहले डॉक्यूमेंट्स दिखाए, यहाँ से लोन ले लिया, फिर दूसरे बैंक में गए, फिर उस HDFC जो उनका एक ऑफिस था उसको पैसे मतलब उसके कागजात दिखा के वहाँ से लोन ले लिया, फिर तीसरे को दिखा दिए, चौथे को दिखा दी। ऐसे हुआ क्या कि प्रॉपर्टी तो थी उनके पास एक ही और लोन ले लिया उन्होंने बहुत सी जगह से, और जब वो यहाँ पे मतलब पैसे नहीं चुका पाए तो पता चला कि भाई प्रॉपर्टी तो एक है और इसको लेने के लिए 5-6 बैंक आ गए हैं। वो कह रहे हैं कि देखो मेरा हिस्सा है, वो कह रहा है मेरा हिस्सा है। तो इससे हुआ क्या, कहीं ना कहीं हमारे देश का जो बैंकिंग सिस्टम वो क्राइसिस मतलब खतरे में आ गया और जो एनपीए के इशूज हैं वो बनने लग गए थे। और इसी तर्ज पे अभी पब्लिक क्रेडिट रजिस्ट्री का निर्माण किया जा रहा है। अब आप सोच के देखिए, अगर जो बैंक्स थे इनके पास पहले से इंफॉर्मेशन होती, जैसे कि पहले विजय माल्या ने एक बैंक से लोन लिया, ये मानो कि HDFC से उसने पहले लोन है वो लिया, अगर उसी टाइम पे एक रजिस्टर तैयार होता और उसमें ये चीज़ मेंशन होती कि विजय माल्या ने इस बैंक से ये कागज दिखा के लोन है वो लिया है, उसके बाद विजय माल्या मान लो कि SBI bank के पास जाता और कहता कि भाई ये मेरे डॉक्यूमेंट्स ऑफिस के और ये मेरी प्रॉपर्टी है, आप इनके आधार पर मुझे लोन दे दो। तो वो SBI वाले अगर एक रजिस्टर में, उस रजिस्टर में अगर चेक कर पाते कि हाँ भाई इस इंसान ने तो इस प्रॉपर्टी पर ऑलरेडी लोन लिया हुआ है तो हम लोन नहीं दे सकते, तो मतलब क्या होता कि कहीं ना कहीं वो अपने पैसे को क्रेडिट होने से बचा सकते थे। उनको पता चल जाता कि हाँ यार NPA पैसा हो सकता है।
इन चीज़ों से बचने के लिए हमें पब्लिक क्रेडिट रजिस्ट्री की ज़रूरत है वो है, और इसी तर्ज पे इसको बनाया है वो जा रहा है। जैसे कि दूसरा एग्जाम्पल मान लो कि किसी को भी ये मान लो कि राजेंद्र नगर या मुखर्जी नगर में कोई फोटो स्टेट की दुकान खोलनी है। अब भाई उसको प्रिंटिंग जो प्रेस है, जेरोक्स मशीन है वो लेनी है, वो मान लो कि 1 लाख रुपए की आ रही है। अब वो क्या करेगा, या तो अपने जो प्रॉपर्टी वगैरह है उसको बैंक में लेके जाएगा और फिर बोलेगा कि हाँ भाई ठीक है मुझे लोन दे दो, तो बैंक वाले उससे सिक्योरिटी के बेसिस पे लोन है वो दे देंगे। फिर आप सपोज करो कि वही पर्सन दूसरे बैंक में जाके लोन लेता है, वही बैंक उन्हीं डॉक्यूमेंट्स को दिखा के तीसरे चौथे बैंक में ऐसे लोन है वो लेता है। और जब ये मान लो कि जब उसकी जो जेरोक्स की दुकान है वो नहीं चल रही है, हो सकता है वो बहुत महंगी बेच रहा हो, बहुत से रीजन्स हो सकते हैं। उस कंडीशन में क्या होगा, जो बैंक है वो अपना वापस पैसा वसूलने के लिए उसके जो प्रॉपर्टी उसको सेल करने की कोशिश करेगा। तब पता चलेगा कि अरे भाई इसे तो प्रॉपर्टी इस पे तो बहुत सारा लोन लिया हुआ है, तो आपस में कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है और जो पैसा है वो रिकवर नहीं हो पाता है। तो इसी तर्ज पे भी आरबीआई ये प्लान कर रही है कि एक रजिस्टर तैयार किया जाए, एक पब्लिक क्रेडिट रजिस्टर डाटाबेस है वो तैयार की जा सके लोन के लिए, ताकि जो भी पर्सन लोन ले रहा हो ना उसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन वहाँ पे हो कि इस इंसान ने पहले यहाँ से लोन लिया है, इसकी ये रेटिंग है, इस इंसान ने लोन टाइम पे चुकाया नहीं चुकाया, EMI कैसी है, इसका बैंक बैलेंस कैसा है, कैसा ये इंसान है, कितनी जगह से इसने लोन लिया था और टाइम पे चुका था या नहीं चुकाता था, कहाँ से डिफॉल्टर वगैरह। तो सारी डिटेल अगर एक डाटाबेस में क्रिएट हो तो जो फाइनेंशियल हिस्ट्री है उसको आसानी से ट्रैक किया जा सकता है और उसका फायदा क्या होगा कि बैंक है वो अपनी NPA से बच सकते हैं। इसीलिए इंडिविजुअल और कॉर्पोरेट ग्रुप्स हैं उन दोनों के लिए लोन का डाटा है वो यहाँ पे तैयार किया जाएगा एक रजिस्टर के तौर पे, ताकि पता चल सके कि भाई इसकी पहले की हिस्ट्री कैसी है, क्रेडिट को लेके लोन वगैरह दिया था तब कैसे इसने काम किया था। उसी तर्ज पे पब्लिक क्रेडिट रजिस्ट्री का निर्माण है वो किया जा रहा है। तो ये था कंटेक्स्ट और हमने इसको काफ़ी अच्छे से डिस्कस है वो यहाँ पे किया। बेनिफिट जैसा मैंने आपको बताया, NPA से काफ़ी सहूलियत हमें मिलेगी, इसके साथ ही ईज ऑफ डूइंग बिजनेस है उसमें हमें काफ़ी सपोर्ट वो यहाँ पे मिलने वाला है। तो उसी को लेके बेसिकली ये सारी चीज़ें थी वो गवर्नमेंट के द्वारा या RBI के द्वारा भी स्टेप है वो लिए जा रहे हैं। इसमें आपको एक कमेटी का नाम जरूर ध्यान रखना है, इसके साथ ही पब्लिक क्रेडिट रजिस्ट्री होती क्या ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। एक तरीके का डाटाबेस है फाइनेंशियल हिस्ट्री को लिए देखने के लिए, ताकि पता चल सके कि भाई इस इंसान ने लोन वगैरह कैसे लिया है, कैसे चुका रहा है टाइम पे, या कितना डिफॉल्टर है, टाइम पे चुकाता है नहीं चुकाता है, etc information. Next जो आर्टिकल आया है वो आया है होप मिशन को लेके, तो इसके बारे में हम देख लेते हैं। सबसे पहला फैक्ट आपको ये ध्यान रखना है जो कि यूपीएससी मैच the following वगैरह में पूछ सकती है, होप मिशन किससे है? देखो यह यूएई से, दुबई से लेके बेसिकली यह मिशन है वो है दुबई का यह मार्स मिशन है जो कि 2020 में लॉन्च करने की बात है वो की जा रही है। तो ये चीज़ हमें ध्यान और रखनी है कि मंगल ग्रह या मार्स की स्टडी करने के लिए, रिसर्च करने के लिए दुबई के द्वारा एक मिशन है वो लॉन्च किया जा रहा है जिसका नाम है होप मिशन। तो ये बेसिकली कंटेक्स्ट है और यही चीज़ हमें ध्यान है वो यहाँ पे रखनी है।
देखो दुबई की एक जो स्पेस एजेंसी है जिसका नाम है इमिरेट्स मार्स मिशन या Emirates Mars agency, sorry Emirates space agency. तो इमिरेट्स स्पेस एजेंसी के द्वारा इमिरेट्स मार्स मिशन है वो भी लॉन्च करने की बात हो की जा रही है। बेसिकली ये 2020 में लॉन्च किया जाएगा और 2021 में इसे मंगल ग्रह तक इसके पहुंचने की बात है वो की जा रही है। तो ये कुछ फैक्ट्स वगैरह हमें ध्यान रखना है कि कौन सी कंट्री का बेसिकली है मिशन वगैरह है, क्योंकि इस पर यूपीएससी कई बार क्वेश्चंस वगैरह पूछ लेती है। क्योंकि देखो बात यह है कि 2020-21 के टाइम पे दुबई की 50वीं एनिवर्सरी है, मतलब दुबई को बने हुए 50 साल हो जाएंगे और उसी मौके पे दुबई कुछ ऐसा कारनामा करना चाह रहा है तो उसी तर्ज पे बनाया गया है। तो ये फालतू की जो इन्फॉर्मेशन है ये तो कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, बस यही पता होना चाहिए कि होप मिशन या होप प्रोब मिशन किसका है, तो पता होना चाहिए कि हाँ भाई दुबई का है, यूएई का मार्स मिशन है, 2020 के आसपास लॉन्च करने की बात है वो की जा रही है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है, दो तीन छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन है वो है आपको ध्यान रखनी। एक तो है मारालाल कैमल डर्बे के बारे में। देखो मारालाल कैमल डर्बे है ये बेसिकली इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट अभी न्यूज़ में था तो एक बार हम हल्के से इसे देख लेते हैं। ये बेसिकली एक एनुअल इवेंट है जो कि केन्या के ऊपर बेस्ड है, मतलब केन्या कंट्री है अफ्रीका में, उसके द्वारा बेसिकली एनुअल इवेंट है। इसमें होता क्या है, इसमें कैमल रेस होते हैं, मतलब जो ऊँट होते हैं उनके द्वारा रेस है वो की जाती है। लोकल और इंटरनेशनल जो कंपटीशनल जो प्रतिभागी होते हैं वो इसमें अपना मतलब अपने हिस्सेदारी लेते हैं और फिर ये प्रतियोगिता बेसिकली होती है, हर साल आयोजित की जाती है। तो बस थोड़ा सा ध्यान रख लेना, एक बार न्यूज़ में था तो है क्या। नेक्स्ट जो न्यूज़ आई है या नेक्स्ट जो आर्टिकल आया है वो आया है इंटरनेशनल आयुर्वेदा कांग्रेस के बारे में। कंटेक्स्ट यह है कि फोर्थ इंटरनेशनल आयुर्वेदा कांग्रेस है वो अभी नीदरलैंड में आयोजित है, वो किया गया था। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। नीदरलैंड की एक जगह है जिसका नाम है लेडेन, इस लेडेन जगह में बेसिकली इसको आयोजित है वो किया गया है। अब है क्या, किसके द्वारा ये ऑर्गेनाइज की गई है वो भी एक बार हम देख लेते हैं। देखो यह ऑर्गेनाइज की गई है इंटरनेशनल महर्षि आयुर्वेदा फाउंडेशन के द्वारा जो कि नीदरलैंड बेस्ड है। इसके साथ ही ऑल इंडिया आयुर्वेदिक कांग्रेस, इसी के साथ ही New Delhi and International Academy of Ayurveda जो कि पुणे बेस्ड है। इसी के साथ ही इंडियन जो एम्बेसी है नीदरलैंड में उसके द्वारा बेसिकली ये एक तरह से ऑर्गेनाइज्ड है वो किया गया था। तो ये चीज़ थोड़ी हमें ध्यान और रखनी है। काम क्या था इसका, इसका देखो बेसिकली एक ही मोटो है, मेन मोटो हम बात करें तो कि जो भी आयुर्वेदा की डिटेल्स हैं, आयुर्वेदा के बारे में जो भी फीचर्स हैं उनके बारे में बेसिकली प्रमोट किया जा सके नीदरलैंड और नीदरलैंड की जो पड़ोसी कंट्रीज हैं, यूरोपियन कंट्रीज हैं वहाँ पे। इसके साथ ही जो इसका प्रोपेगेंडा है या इसका जो आयुर्वेदिक का जो एजेंडा है, क्या क्या इसके बेनिफिट हैं, साइड इफेक्ट्स वगैरह के बारे में कैसे नहीं फैलते वगैरह, वो सारी इन्फॉर्मेशन लोगों में स्प्रेड करने के लिए। देखो जिस तरीके से हमारे देश का योगा सिस्टम है इसके बारे में ऑल ओवर वर्ल्ड में प्रचार वगैरह चल रहा है, उसी तर्ज पे आयुर्वेदा को इंटरनेशनल लेवल पे एक अलग सी वैल्यू, अलग से एक ब्रांड बनाने के लिए बेसिकली ये कांग्रेस है वो आयोजित है वो की गई है। तो ये कंटेक्स्ट था, छोटी सी न्यूज़ थी, उसे हमने यहाँ पे कवर है वो किया है।
नीचे दो छोटी छोटी न्यूज़ ये हैं कि अभी रिसेंटली पता आरबीआई के द्वारा एक डाटा रिलीज किया गया, उसमें पता चला कि जो सिंगापुर है वो अगेन सेकंड नंबर पे रहा है एफडीआई के नंबर पे। नंबर 1 पे कौन रहा है? नंबर 1 पे रहा है मॉरिशस। मतलब इंडिया में सबसे ज़्यादा जो एफडीआई आई है वो आई है मॉरिशस से इस साल भी। पिछले साल भी मॉरिशस टॉप पे था और इस साल भी मॉरिशस है वो टॉप पे था। 2017-18 की एफडीआई का डाटा रिलीज है वो आरबीआई के द्वारा किया गया है। सेकंड नंबर पे रहा है सिंगापुर। तो ये फैक्ट्स यहाँ पे यूपीएससी पूछ सकती है, तो ये थोड़ा हमें ध्यान है वो रखना है। बात करें हम 2017-18 का जो फाइनेंशियल ईयर था, इसमें टोटल हमारे देश को 37.36 बिलियन डॉलर की जो एफडीआई है वो मिली थी। और 2016-17 की बात करें तो उस टाइम पे मिली थी 36.31 बिलियन डॉलर, मतलब 1 बिलियन डॉलर है, लगभग 1 बिलियन से ज़्यादा ही है, उसका इजाफा यहाँ पे देखा गया है। तो ये कंटेक्स्ट था वो जिसे हमने यहाँ पे देखा। इसमें 2-3 फैक्टर्स ये भी देखने को मिले हैं जिसपे बहुत बारीकी पे अगर यूपीएससी क्वेश्चन पूछती है तो पूछ सकती है कि जैसे मैन्युफैक्चर सेक्टर है इसके अंदर एफडीआई कम हुई है, इसके बाद में रिटेल सेक्टर हुआ या सर्विस सेक्टर हुआ या फिर ट्रेड की बात करें, इन सेक्टर्स में देखा जाए तो भारी इजाफा हुआ है एफडीआई में। मतलब जो इन्वेस्टर्स हैं वो रिटेल जैसे कि फ्लिपकार्ट जैसी कंपनीज हुई या फिर सर्विस सेक्टर की जो कंपनीज हुई या फिर ट्रेड के लिए जो कंपनीज हैं उनमें बेसिकली पैसा ज़्यादा इन्वेस्ट कर रहे हैं, ना कि मैन्युफैक्चर सेक्टर में। इसके बाद में एक छोटी सी न्यूज़ और है, वो आई है अभी एक ट्राइडेंट एक्सरसाइज थी, रैपिड ट्राइडेंट एक्सरसाइज। ये रैपिड ट्राइडेंट एक्सरसाइज है, ये बेसिकली एक एनुअल मल्टीनेशनल एक्सरसाइज है जो कि यूक्रेन के द्वारा अभी होस्ट है वो की गई थी। बस एक छोटा सा कंटेक्स्ट था, एक बार नज़र मार लेना बहुत है, बाकी रटने की इनको कोई ज़रूरत है वो नहीं है। तो ये तो थी बेसिकली आज की हमारी डिस्कशन। फिलहाल की डिस्कशन में यही है। तो thank you very much for discussion.